कोई बराबरी में खड़ा होकर बतावे तो है क्षमता कोऑर्डिनेशन की उनके सिवा किसी में। और
हम्म।
मैं कह चुका हूं कल, कोऑर्डिनेटर इस प्रदेश का पूरी राजनीतिक धारा में सबसे वरिष्ठतम आदमी राष्ट्रीय अध्यक्ष राष्ट्रीय जनता दल के श्री लालू प्रसाद जी हैं।
हम्म।
का काम राष्ट्रीय जनता दल का काम है अपने नेता का निर्वाचन करना। इसलिए सहयोगी बंधुओं का मैं सम्मान करता हूं, लेकिन कोऑर्डिनेटर का पद और चीफ मिनिस्टर का पद निगोशिएबल नहीं है। राष्ट्रीय जनता दल ने निर्णय कर लिया है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities और आपके साथ मैं हूं वसीम खान। 2020 की शुरुआत जैसे ही हुई, एक तरफ पोस्टर वार तो छिड़ा ही, हिसाब दो हिसाब लो। विधानसभा चुनाव 2020 का रन भी काफ़ी नज़दीक है। तमाम पार्टियां जोरों शोरों से लग चुकी है, जनता के बीच जा रही है। इसी संदर्भ में, इसी मुद्दे पर हम बातचीत करने पहुंचे हैं राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह जी से, और हम बात करेंगे कि सर विधानसभा चुनाव भी नज़दीक है। जीतन राम मांझी ने भी आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा कि पचासी सीटें ऐसी हैं जहां पर हम पार्टी मजबूत है। तो सर किन मुद्दों को लेकर Mahagathbandhan आगे बढ़ेगी और खासकर राजद विपक्ष की एक बड़ी पार्टी है, वो किन मुद्दों को लेकर आगे बढ़ने वाली है?
देखिए, हमारा मुद्दा बहुत स्पष्ट है।
हम्म।
हम जानते हैं कि भारत में जनतंत्र यदि रहा तो सरकारें आएंगी जाएंगी और जनता के हित और अहित पर विमर्श होते रहेंगे।
हम्म। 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 जी बिल्कुल।
लेकिन जब जनतंत्र पर हमला हो, संविधान को नकारा जाए, तो आज दूसरा मुद्दा छोटा मोटा कोई भी हो आगे आ ही नहीं सकता।
हम्म।
सीए क्या है, हम क्यों इसके विरोध कर रहे हैं? संविधान की प्रस्तावना, लोकतंत्र, धर्मनिरपेक्षता और समाजवाद, यही तीन की व्याख्या के लिए पूरे संविधान के अनुच्छेद बने हैं और इसी के लिए सारे विधि सम्मत समस्या संस्थाएं हमारे देश में बनी है।
हम्म। जी। जी।
लालू प्रसाद जी अंतिम व्यक्ति नहीं है, जगदानंद अंतिम व्यक्ति नहीं है, तेजस्वी भी कल मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठेंगे तो अंतिम व्यक्ति नहीं होंगे। लेकिन यही राह है कि झोपड़ी से भी निकल करके कोई आदमी इस भारत के संविधान के प्रदत्त अधिकारों के द्वारा और निर्मित जनतंत्र में कुर्सी पर प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठेगा और इस बिहार और भारत को चलाएगा।
बिहार का यही मुख्य विषय था, इसलिए अभी पहले भी मैं कह रहा हूँ, आज फिर दोहरा रहा हूँ, लोगों को अभी इस कानून बनने की इंतज़ार था, लेकिन हम सबों ने अभी राज्यसभा में नहीं पुटअप हुआ था। उसी समय हम धरने पर बैठ करके भारत के लोगों को एक दृष्टि हम लोगों ने दी, हम इसे नाकबूल करते हैं, ये भारत के संविधान पर खतरा है। इसलिए इस बार के भी चुनाव में जनतंत्र की रक्षा, भारत के संविधान की रक्षा, रानी हो या मेहतरानी, जो डॉक्टर राम मनोहर लोहिया का समाजवादी आंदोलन का नारा था, दोनों बराबर हैं संविधान में, हम उसको मानने वाले लोग हैं। ना हम रानी की सत्ता छीनते हैं, लेकिन मेहतरानी भी हमारी अछूत बन के रहे, हम ना कबूल करते हैं। लेकिन हम बार बार कहते हैं ये संविधान रहेगा तो शोषित, वंचित, ठेला चलाने वाले, सड़कों पर झुग्गी झोपड़ी लगा करके रहने वाले, दो रोड जिनकी रोटी जुटाने वाले आदिवासी भाई जिनके पास आज भी कोई भी साधन नहीं है, किसी तरह गुजारा करते हैं, ये सारे वंचित लोगों को कैसे उनके हक की रक्षा हो। हम चिंतित हैं कि संविधान नहीं तो उनके हक की रक्षा का कोई साधन भी नहीं। किसी के हम खिलाफ नहीं, लेकिन भारत मुल्क को इतना मजबूत हम बनाना चाहते हैं कि जो मजबूत है और मजबूत हो, लेकिन जो कमज़ोर है वो बहुत मजबूत हो। और जब सभी समाज के सभी समग्र अंग मजबूत होंगे तब ये भारत आगे बढ़ेगा, बिहार आगे बढ़ेगा। और मैं दोहरा रहा हूँ, भारत बिहार की तरफ देख रहा है और बिहार राष्ट्रीय जनता दल की तरफ देख रहा है, और राष्ट्रीय जनता दल का नेतृत्व करने वाला भविष्य में तेजस्वी निकल चुके हैं यात्रा पर। सोलह को शुरुआत होगी किशनगंज से, सत्रह को कार्यक्रम होगा अररिया में, अठारह को कटिहार में, और लगातार यात्रा यात्रा चलती रहेगी। भारत के जनतंत्र को और संविधान को बचाने के लिए और उसके तहत बिहार में एक अच्छी सरकार समूह के साथ मिलकर बनाने के लिए साढ़े दस करोड़ जनता की वो सरकार होगी। किसी को हम अछूत न कल माने हैं न आज मान रहे हैं।
ये आपने संविधान बचाने की बात की और इसे मुद्दा भी बनाया कि चुनाव में इसे जन जन तक, लोगों तक पहुंचाएंगे, कैसे लोगों को, समुदाय को बांटा जा रहा है। पर सत्ता पक्ष लगातार ये हमला बोलती रही है विपक्ष पर कि परिवारवाद की राजनीति करती रही है, संविधान में जो लिखा हुआ है उसे खुद राजद ही बदल रहा है, to the family, by the family, for the family की राजनीति करता है राजद।
अच्छा आइए बताओ आप, कहीं भारत के संविधान में लिखा है योग्यतम व्यक्ति यदि किसी का पुत्र होगा तो इसलिए नकार दिया जाएगा कि वो फला का पुत्र है।
हम्म।
यदि कोई विद्वान कहीं लिखा हुआ दिखा दे तो हम लोग उसकी मान्यता दे देंगे।
हम्म। हम्म।
हम लोग योग्यतम व्यक्ति को नेतृत्व बिहार का देना चाहते हैं। अयोग्य व्यक्ति समाज में कहीं होगा हम ही स्वीकार करते हैं, अस्वीकार। और योग्य व्यक्ति कहीं भी होगा तो हम उसको स्वीकार करते हैं। भारत का संविधान योग्यतम व्यक्ति को नेतृत्व करता स्वीकार करने की बात कहता है। जो व्यक्ति सरकार में मंत्री के रूप में सबसे श्रेष्ठ अपने को साबित किया, डूबते हुए विभाग को, बदबूदार विभाग को जो इनके श्रेष्ठ लोगों ने बना दिया था बदबूदार, उसको संभाल लिया और सारे भ्रष्टाचार को खत्म करके जहाँ स्टमेंट घोटाला होता था, जहाँ लूट होती थी, वहाँ पर उसने एक मापदंड ऐसा खड़ा किया कि मंत्री हो तो तेजस्वी जैसा। जब लोगों ने उस जनादेश की लूट कर ली, बदल दिया, जनादेश का अपमान करके कुर्सी पर समझौता कर लिया, तो मौका मिला उस नौजवान को नेता प्रतिपक्ष के रूप में सदन में खड़ा होकर के बिहार की समस्याओं को उठाने का। और समस्याओं को उठाने में उस नौजवान ने जो चुनौती दी, सबकी बोलती बंद हो गई। सुशील मोदी हो, नीतीश कुमार हो, या जो भाजपा के नेता हो, किसी से जवाब नहीं चला। तेजस्वी ने सबका जवाब दिया, तेजस्वी के उठाए प्रश्न का कोई जवाब नहीं दिया। नतीजा क्या हुआ? जिस दूरदर्शन और टीवी पर सारी बहस बिहार की जनता में जाती थी, नीतीश कुमार भयभीत होकर उसको ही बंद करा दिया। अरे ये तो नौजवान जिन सवालों को उठा रहा है, लगता कि अब इसको चुनौती नहीं दी जा सकती है। इसलिए मैं कह रहा हूँ, योग्यता के आधार पर तेजस्वी का चयन हुआ है। जिस संविधान पर पैदा खतरे को तेजस्वी ने बहुत पहले देखा, आज भारत के लोग महसूस कर रहे हैं। हाँ, उस नेतृत्व के अंदर वो काम किया है जिसका नाम है लालू प्रसाद। और लालू प्रसाद ने जिस समय कहा था भारतीय जनता पार्टी नहीं है, भाजपा का मतलब भारत जलाओ पार्टी है। लोगों ने मजा, लोग
ये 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 तो आप ये तो आप कह रहे हैं ना, Mahagathbandhan के जो राजद के साथ जो अन्य दल हैं वो तो Tejashwi Yadav को स्वीकार नहीं रहे हैं, बोल रहे हैं विचार होगा, Mahagathbandhan के तमाम दल बैठेंगे तब इस पर विचार होगा कि Tejashwi Yadav चेहरा होंगे या नहीं।
देखो, अभी आपका प्रश्न क्या था?
हम्म।
परिवारवाद।
हम्म।
मैं उसका जवाब दे रहा था।
हम्म।
<clears throat> ये परिवारवाद नहीं है। <clears throat> आज भारत जल रहा है कि नहीं जल रहा है? जिस राष्ट्रीय अध्यक्ष ने जो आज से वर्षों पहले कहा, आज भारत देख रहा है। यदि वहाँ से कोई शिक्षित प्रशिक्षित नौजवान, चाहे वो दल के लोग हों या परिवार के लोग हों, यदि नेतृत्व करने लायकियत पैदा हुई हो तो उसको दल भी नहीं नकार सकता, राज्य के लोग भी उसको नकार नहीं सकते।
जी।
अब आपका एक प्रश्न है, लोग कह रहे हैं हम स्वीकार करेंगे कि अस्वीकार करेंगे, क्या हम उनसे सलाह दे रहे हैं या सलाह ले रहे हैं? ये राष्ट्रीय जनता दल का फैसला है और राष्ट्रीय जनता दल फैसला अपना करता है। ये राष्ट्रीय जनता दल का फैसला है और राष्ट्रीय जनता दल के तरफ से प्रदेश अध्यक्ष की हैसियत से अपने दल के लोगों के द्वारा निर्देशित अध्यक्ष कह रहा है, नेतृत्व का सवाल जिनके लिए भी हो, राष्ट्रीय जनता दल के लिए नेतृत्व का सवाल नहीं है। और उसका तकनीकी रूप आज कौन नेता प्रतिपक्ष है? तेजस्वी। जो नेता प्रतिपक्ष है कल वही सदन का नेता बनेगा, वही मुख्यमंत्री की कुर्सी पर बैठेगा। इसलिए अन्य के लोग क्या कर रहे हैं ये हमारा प्रश्न नहीं है, न सवाल का जवाब है। मैं सबका सम्मान करता हूं, लेकिन राष्ट्रीय जनता दल ने मुख्यमंत्री के रूप में तेजस्वी को स्वीकार कर लिया है। अब जिन्हें अस्वीकार करना है, किस रास्ते से अस्वीकार करेंगे, ये उनका विषय है, हमारा विषय नहीं। राष्ट्रीय जनता दल और बिहार की साढ़े दस करोड़ जनता स्वीकार करके संविधान बचाने के रास्ते पर तेजस्वी के हाथ में नेतृत्व देने के लिए निर्णय कर चुकी है। कोऑर्डिनेटर इस प्रदेश का पूरी राजनीतिक धारा में सबसे वरिष्ठतम आदमी राष्ट्रीय अध्यक्ष राष्ट्रीय जनता दल के श्री लालू प्रसाद जी हैं। उनके अनुभव, उनकी कार्य करने की क्षमता, बिहार के बारे में जानकारी, स्वर्गीय कर्पूरी ठाकुर के द्वारा प्रदत्त जिस क्षमता का प्रदर्शन उन्होंने किया है, उनके सिवा किसी को भी कोऑर्डिनेट करने की क्षमता नहीं है जिस व्यक्ति ने तीन तीन प्रधानमंत्री भारत का बनाया हो। कोई बराबरी में खड़ा होकर बतावे तो है क्षमता कोऑर्डिनेशन की उनके सिवा किसी में। और राष्ट्रीय जनता दल सबसे वरिष्ठ पार्टी है, सबसे बड़ी पार्टी है। किसी प्रदेश में सबसे बड़ी पार्टी को नकार करके कोई भी सहयोगी दल काम नहीं किए हैं। अभी झारखंड में सबसे बड़ी पार्टी हेमंत सोरेन उसका नेतृत्व करता झारखंड के मुख्यमंत्री बने हैं। किस प्रदेशों का हम नाम लें?
जहाँ भी कोई भी हो, वहाँ का सबसे बड़ी पार्टी उसकी नेतृत्व करता होता और नेतृत्व सौंपने का काम राष्ट्रीय जनता दल का काम है अपने नेता का निर्वाचन करना। इसलिए सहयोगी बंधुओं का मैं सम्मान करता हूँ, लेकिन कोऑर्डिनेटर का पद और चीफ मिनिस्टर का पद निगोशिएबल नहीं है। राष्ट्रीय जनता दल ने निर्णय कर लिया है।
चलिए, निर्णय हो गया है, Tejashwi Yadav ही नेतृत्व करते दिखेंगे। Tejashwi Yadav यूथ हैं और युवाओं के बिहार की यदि हम बात करें तो आइकन भी बने हुए हैं, लोकप्रिय भी हैं। देखना यह है कि विधानसभा का चुनाव जो रन होना है 2020 का, उसमें Mahagathbandhan एनडीए को टक्कर दे पाता है या नहीं। तमाम दृश्य live cities लगातार आपको अपडेट करती रहेगी। तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर लें।